हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका एग्जाम CRACKER यूट्यूब चैनल में। आज हम एक फास्टेस्ट मेथड सीखेंगे कुछ नंबर को ऐड करने के लिए। जैसे हमारे पास है point four plus point four four plus point four four four. इसी तरह से दूसरा क्वेश्चन है point eight plus point eight eight plus point triple eight. और कुछ और क्वेश्चन है जैसे two point three plus two point three three plus five point three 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 plus one point four time three, या फिर सेवन सेवन और सेवन की सीरीज को ऐड करना है। तो इसको एकदम से और फास्टेस्ट तरीके से कैसे ऐड करना है आज हम ये सीखेंगे। तो सबसे पहले हम ये क्वेश्चन देखते हैं, nine plus double nine plus triple nine plus four time nine nine. तो फ्रेंड, इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम जो नंबर है उसको बाहर लिख लेते हैं और उसके बाद जैसे काउंटिंग करते हैं, यहां से कितने नाइन है, वन, यहां कितने हैं टू, यहां कितने हैं थ्री, यहां कितने हैं फोर, और अगर फाइव होते आगे तो हम फाइव लिख देते और उसके बाद नाइन से इसको मल्टीप्लाई कर देना है या जो भी नंबर आगे लिखा होगा। तो इसका आंसर आ जाएगा हमारे पास वन वन जीरो सिक्स और ये सोल्व हो गया। और अगर हमारे पास eight plus double eight plus triple eight और फोर टाइम एट या इस टाइप से क्वेश्चन हो तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एट को बाहर लिख लेंगे, उसके बाद काउंटिंग करेंगे। यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, यहाँ थ्री तो थ्री लिख लेंगे, यहाँ फोर है तो फोर लिख लेंगे, यहाँ फाइव है तो फाइव लिख लेंगे और उसके बाद इसको twelve thousand three hundred forty five को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास नाइन एट सेवन सिक्स जीरो और ये इसका आंसर हो जाएगा। और अगर हमारे पास इस टाइप से सेवन के साथ हो तो हम सबसे बाहर सेवन लिखेंगे, फिर काउंटिंग करेंगे लेफ्ट साइड से वन, ये टू है, सेवन टू बार है तो सेवन को टू बार है तो टू लिखेंगे, फिर थ्री है तो थ्री लिखेंगे, फिर फोर है तो फोर लिखेंगे, आगे फाइव है तो फाइव लिखेंगे और जब मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये हमारे पास हो जाएगा एट सिक्स फोर वन फाइव और यही इसका आंसर होगा। और इसी तरह हमारे पास अगर डेसिमल में नंबर लिखूं जैसे point eight plus point eight eight और ये इस तरह से, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एट कॉमन ले लेंगे या एट बाहर लिख लेंगे। उसके बाद हमने यहां पर लिखा था पिछली बार जब डेसिमल नहीं था तो वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव, लेकिन इस बार यहां से काउंटिंग शुरू करेंगे तो यहां one two three four five तो हम लिखेंगे फाइव, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। और उसके बाद डेसिमल देखेंगे, तो डेसिमल यहाँ से देखेंगे एक दो तीन चार पांच डिजिट के बाद है, यहाँ भी one two three four five digit के बाद आएगा, तो ये आ जाएगा। और डेसिमल यहाँ से फाइव डिजिट के बाद, जैसे जितने डिजिट लास्ट में है उसके बाद। तो अगला क्वेश्चन करते हैं। अगर हमारे पास यहाँ पर point four plus point four की टाइप की सीरीज हो तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले फोर बाहर लिख लेंगे, फिर यहाँ से one two three four five, तो फाइव, फिर यहाँ से फोर, यहाँ से थ्री, यहाँ से टू आ जाएगा, यहाँ से वन आ जाएगा, और फिर पांच डिजिट के बाद एक दो तीन चार पाँच, जो सबसे लास्ट में राइट साइड में होगा उतने डिजिट के बाद एक दो तीन चार और पाँच, तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास फोर एट टू सेवन, और डिजिट आएगा यहाँ पर, डेसिमल आएगा यहाँ पर two point two point one seven. लेकिन फ्रेंड्स अगर हमारे पास इस टाइप की सीरीज हो जहां पर डेसिमल के पीछे या मिक्स हो, तो हम क्या करेंगे, ये जो नंबर है डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड में उनको अलग से कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे टू, यहाँ से टू ले लिया, यहाँ से टू ले लिया, यहाँ से फाइव ले लिया, यहाँ से वन ले लिया, फिर प्लस बाकी जो बचेगा point three plus point three three plus point three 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 plus point three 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 three. अब इनको अलग से जोड़ लेंगे तो ये बन जाएगा दस प्लस, और इसको जैसे हम करते आए हैं थ्री बाहर ले लेंगे, फिर एक दो तीन चार, चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, चार हैं, यहाँ तीन है, यहाँ दो है, यहाँ एक है, तो ये लिखा हमने। और उसके बाद इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल भी देखेंगे कहाँ आएगा, चार डिजिट के बाद, तो यहाँ पर चार डिजिट के बाद। फिर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल आएगा चार डिजिट के बाद, और ये इस टाइप से, तो यहाँ पर आएगा eleven point two nine six three, और ये आंसर हो गया। आपके लिए ये एक्सरसाइज है, आप इन क्वेश्चंस को करके आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आप आंसर हमारी वेबसाइट W W W Dhiman Rajesh Dhiman dot com पे भी चेक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।